Hello learners, I am Arti Chhawari और एक बार फिर से art and culture की सीरीज में Performing Arts के अंडर हम एक और नया खूबसूरत टॉपिक स्टार्ट करेंगे और ये है indian puppetry. आपने यहाँ पर Kathputli, पुतले इस तरह के शब्दों को तो देखा होगा, लेकिन शायद इस पर्टिकुलर सीरीज के दौरान आपको समझ आएगा, आपको ये एनलाइटनमेंट होगी कि सारी प्रकार की जो पुतलियां होती हैं, सारे प्रकार के जो पपेट्स होते हैं वो Kathputli नहीं कहलाते। आइए देखते हैं आज के एपिसोड में इसकी History और Evolution के बारे में, कैसे ये Performing Art डेवलप हुआ और कौन-कौन से ऐसे हमारे पास प्रूफ्स हैं, एविडेंसेस हैं जिसकी मदद से हम इसकी टाइमलाइन को ट्रेस कर पाएंगे। मनुष्य जिसने अलग-अलग तरीके निकाले अपने आप को एक्सप्रेस करने के, इसमें आपको पेंटिंग्स भी नजर आती हैं, डांस भी नजर आता है, म्यूजिक भी नजर आता है और इसी सीरीज में हमें पपेट्स भी देखने को मिलते हैं। हमेशा से हमने अलग-अलग तरह से अपने स्टोरीज को नरेट करने की कोशिश की है। पिछले सीरीज में हमने डांस फॉर्म देखा, फेशियल एक्सप्रेशंस हों या फिर हैंड गेस्चर्स हों, यानी सिर्फ बोलकर यहाँ पर एक्सप्रेस करना नहीं बल्कि अपने एक्सप्रेशंस अभिनय के जरिए भी यहाँ पर स्टोरीज को नरेट किया है। जहां पर आप फेस और हैंड गेस्चर्स को मूव करते हुए देखते हैं, तो स्टोरी नरेशन की ही इस कहानी में आपको पपेट्स भी नजर आएंगे। क्या पपेट्स जो हैं उनका ओरिजिन भारत से ही हुआ? तो पहली बात तो इसका ओरिजिन पता लगाया ही नहीं जा सकता, क्योंकि दुनिया भर के अलग-अलग हिस्सों में आपको ये ट्रेडिशन देखने को मिलेगा। इवन ये जो puppet शब्द है ये एक फ्रांसीसी शब्द पोपे से आता है, जिसका मतलब डॉल होता है। लैटिन में इसको पूपा कहते हैं। और उसी तरीके से जब हम संस्कृत के कुछ बहुत पुराने एंशिएंट टेक्स्ट को रेफर करते हैं तो हमें कुछ इसी से मिलते-जुलते शब्द मिलेंगे, जैसे कि पुत्रिका, पुत्रक या पुतलिका। ऑब्वियसली ये जो शब्द थे ये एक बेस शब्द पुत्र से आते हैं, जिसका मतलब सन यानी बेटा होता है। लेकिन उसके बाद इन वर्ड्स का इस्तेमाल पुत्र यानी सन के लिए नहीं बल्कि पुतलियां यानी डॉल्स के लिए किया जाने लगा। पपेट्स जो कि बहुत ही खूबसूरत रंग बिरंगे कपड़ों में हमें नजर आते हैं, जिनके फेस के एक्सप्रेशंस बदलते नहीं, जिनके अंदर से खुद आवाज नहीं आती, यानी कि वो बेजुबान होते हैं। तो इस तरीके से ये जो पपेट्स हैं इनकी मदद से कहानियां कैसे सुनाई जाती हैं, इसमें सबसे बड़ा रोल प्ले करता है पपेटियर, जो कि उन पपेट्स को मैनिपुलेट करता है, यानी कि मूव करवाता है, उनके लिम्स जो मूवेबल होते हैं उनकी मदद से, और उन्हें आवाज भी देता है।
तो इसकी कहानी कहाँ से शुरू हुई? अगर हम हमारे पन्नों को थोड़ा सा पलट कर देखें तो सबसे पुराने एविडेंस हमें नजर आते हैं इंडस वैली सिविलाइजेशन में। इंडस वैली सिविलाइजेशन, हड़प्पा सभ्यता, जो सिंधु नदी यानी इंडस नदी के पास पनपी। अगर हम यहाँ पर कुछ आर्टिफैक्ट्स को स्टडी करें तो हमें बहुत सारे स्टोन के, मेटल के और टेराकोटा के आर्टिफैक्ट्स देखने को मिलते हैं। इनमें स्टोन और टेराकोटा के जो आर्टिफैक्ट्स हैं उनमें बहुत सारे टॉयज भी आते हैं, पर्टिकुलरली टेराकोटा के यानी कि मिट्टी के बने हुए, जिन्हें बाद में आग में तपाया गया। टेराकोटा वर्ड का मतलब बेक्ड क्ले ही होता है। इन टेराकोटा के टॉयज में आपको बहुत सारे ऐसे टॉयज मिल जाएंगे जिनके लिम्स जो हैं वो मूव करते हैं। यहाँ पर भी आप स्क्रीन पर देख सकते हैं हड़प्पा से पाए गए ये दो टॉयज, जिसमें आपको दो जानवर यहाँ पर नजर आ रहे हैं जिनका हेड जो है वो मूवेबल है। ये पूरी तरह से तो हम नहीं कह सकते कि किसी तरीके से किसी puppetry शो का हिस्सा रहे होंगे, लेकिन ज़रूर इनका इस्तेमाल नरेशन के लिए किया जाता हो। धीरे धीरे करके जैसे जैसे हम आगे बढ़ते हैं, हम धीरे धीरे करके इसी इंडियन सोसाइटी में फिलोसॉफिकल डेवलपमेंट्स होती हुई देखेंगे, जिसमें ब्राह्मणिकल फिलोसफी भी डेवलप हुई, जो आगे चल के हिंदुज्म में इवॉल्व होती हुई आपको नजर आती है। ऐसे ही आप बुद्धिज्म देखेंगे, जैनिज्म देखेंगे। तो यहाँ जब हिंदू फिलोसफी की बात करते हैं तो उसमें लॉर्ड शिव और लॉर्ड विष्णु जो हैं one of the prominent deities बने, और इनके इर्द गिर्द घूमने वाली माइथोलॉजिकल स्टोरीज जो हैं वो भी लोगों के बीच में पॉपुलर होने लग गई, लोग भी उन्हें कंपोज करने लगे। अब ये जो स्टोरीज हैं, क्योंकि ये डेवलप हो रही थी तो इनका नरेशन भी जरूरी था। उस नरेशन को ज्यादा से ज्यादा इंटरेस्टिंग बनाने के लिए अलग-अलग तरीके अपनाए गए। डांस और म्यूजिक के जरिए वो नरेशंस होते थे, और इसी नरेशन के तरीके में puppetry की भी शुरुआत हुई। यानी कि पपेट्रीज जो थी, पपेट्स जो थे, puppet शोज जो थे, वो इन्हीं माइथोलॉजिकल स्टोरीज के इर्द गिर्द घूमने लगे। लॉर्ड विष्णु के one of the most important avatars Lord Krishna, जिनसे जुड़ी हुई श्रीमद् भगवत गीता जो है उसमें भी बताया गया कि कैसे गॉड जो है वो पपेटियर है और हम सब यहाँ पर पपेट्स की तरह हैं इस धरती के ऊपर। यानी हम देख सकते हैं कि ये जो पपेट्स हैं, पपेटियर्स हैं, इनका जिक्र अगर इस प्रकार के लिटरेचर में हो रहा है तो ऑब्वियसली उस समय में जो सोसाइटी थी वहां पे कल्चर ट्रेडिशन जो था उसका हिस्सा puppetry शोज रहे होंगे। puppetry शोज में पपेट्स की मदद से माइथोलॉजिकल स्टोरीज को नरेट करना तो एक आम बात बन ही चुकी थी, लेकिन धीरे-धीरे करके जो फोक टेल्स हैं उनको भी यहाँ पर नरेट किया जाने लगा। इवन बहुत सारे रिचुअल्स जैसे कि, अ, राइस हार्वेस्टिंग का सीजन है, फसल कटाई हो रही है, उस चीज़ को सेलिब्रेट करने के लिए छोटे-छोटे रिचुअल्स जो परफॉर्म किए जाते थे उसका हिस्सा भी puppetry शो बन गए। इवन जब आप कर्नाटक में जाते हैं तो वहां पर महाभारत का एक हिस्सा जिसको हम विराट पर्व कहते हैं, जो कि फोर्टीन्थ चैप्टर माना जाता है महाभारत का, उसे आज भी puppet के फॉर्म में ही यहाँ नरेट किया जाता है, puppetry शो के फॉर्म में नरेट किया जाता है, क्योंकि कहते हैं कि इससे इंद्रदेव खुश होते हैं और वो वर्षा जल्दी लाते हैं। puppetry शोज का थीम माइथोलॉजिकल स्टोरीज हमेशा से ही रही, लेकिन समय बदलने के साथ-साथ लोग यहाँ पर कुछ और रिलेटेबल कंटेंट चाहते थे। माइथोलॉजिकल स्टोरीज में आपको गॉड्स की कहानियां देखने को मिलेंगी, डिवाइन फिगर्स की स्टोरीज देखने को मिलेगी, ऐसे राजा जो कहीं ना कहीं गॉड्स के ही शेडो थे धरती पर, उनकी कहानियां देखने को मिलेगी। लेकिन लोग चाह रहे थे उनकी लाइफ को देखना, उन्हीं puppetry शोज में, उन कहानियों में, उन नरेशंस में। और समय बदलने के साथ-साथ यहाँ पर आपको फोक टेल्स में भी puppetry शोज देखने को मिलेंगे, थीम जो काफी सोशल थे। बहुत सारे ऐसे puppetry शोज विद टाइम हमारे भारत में डेवलप हुए जिनका थीम सेक्युलर बना और ऐसे कुछ थीम्स जो कोई सोशल मैसेज देते हों, कास्ट, क्लास सिस्टम, उसके बीच में जो डिस्क्रिमिनेशंस हैं, ऐसे भी बहुत से थीम्स के ऊपर puppetry shows with time develop हुए। तो ये किस तरीके से इवॉल्व हुआ इसे हम क्लियरली देख सकते हैं। इंडस वैली सिविलाइजेशन, फिर philosophical ritualistic touch puppetry shows में आना, उसके बाद फोक टेल्स, हार्वेस्टिंग सीजन जैसे सेलिब्रेशंस जो हैं उनको puppetry शोज में दिखाना, puppetry शोज का उनका पार्ट बन जाना और उसके बाद इसमें सेक्युलर थीम का आना। ये थी puppetry की India में इवोल्यूशन की कहानी। आप भारत में बहुत से अलग-अलग प्रकार के पपेट्स को डेवलप होते हुए देखेंगे। बेसिकली ये जो डिफरेंस है, ये जो डिवीजन है, ये जो टाइप्स हैं, वो पपेट्स के शेप, साइज और उनकी बनावट पर आधारित है, उनको कैसे मूव कराया जाता है उस पर आधारित है। तो आप यहाँ शेडो पपेट्स देख सकते हैं, string पपेट्स देख सकते हैं, इसके साथ-साथ रॉड puppet और ग्लव puppet. आगे आने वाले एपिसोड्स में हम इन्हीं डिफरेंट टाइप्स ऑफ पपेट्स के ऊपर डिटेल में डिस्कशन करेंगे। सो, बने रहिए मेरे साथ, स्टे ट्यून्ड, थैंक यू।